सो हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो हम Anniversary status video एडिट करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, वीडियो का प्रीव्यू देखने से पहले, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले, ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए सबसे पहले आज के वीडियो का हम प्रीव्यू देख लेते हैं कि आज हम किस तरह की वीडियो एडिट करने वाले हैं। तो दोस्तों अभी आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं कुछ इस तरीके के Anniversary status video आज हम एडिट करने वाले हैं। तो इस वाली वीडियो को एडिट करने के लिए आपको अपने Mobile फ़ोन में kinemaster Application को इंस्टॉल कर लेना है। kinemaster अगर आपके पास नहीं है तो मैंने अपने Telegram चैनल पे शेयर कर दिया है, वहाँ पे जाके इंस्टॉल कर लीजिए। Telegram चैनल का लिंक आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक कर लीजिए और फिर सिक्सटीन इंटू नाइन का एक नया प्रोजेक्ट ओपन कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इमेज एसेट्स पे आना है, जो कि यहाँ पे मिलेगा। यहाँ से आपको कोई भी एक इमेज को सिलेक्ट करके जितनी भी सेकंड की वीडियो बनाना चाहते हैं उतनी इसकी लेंथ आपने बढ़ा देनी है। इसके बाद आपने स्टार्ट वाले पॉइंट पे आना है। अब यहाँ पर आपको मेरे कुछ मटेरियल्स की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि यहाँ पर इसके बैकग्राउंड इमेज है, आर्टिकल्स वीडियो है और लिरिक्स वीडियो है। तो ये सारी मटेरियल्स आपको कैसे मिलेगी वो मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है। डिस्क्रिप्शन में जाना, जो ऑल मटेरियल्स लिखा उसका जो लिंक है वहाँ पर आपने क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करोगे कुछ इस तरीके से ये वाली पेज ओपन हो जाएगी, जो कि गूगल सर्च की है, और यहाँ पर आपको एक पोस्ट मिलेगी। पोस्ट का टाइटल है best anniversary video tutorial learn editing it's Real Tech Friend. आपको यहाँ पर इसका टाइटल दिख रहे दिख रहा होगा। तो इस वाली पोस्ट के अंदर आपने जाना है। ये वाली पोस्ट आपको फर्स्ट नंबर पे मिलेगी, अगर नहीं है तो पेज को नीचे स्क्रॉल कर कहीं पर भी देख लीजिए, आपको मिल जाएगी। और पोस्ट के अंदर से आपको सभी मटेरियल्स मिल जाएगी। वहाँ से डाउनलोड करने में कोई भी दिक्कत होती है, आपको पोस्ट पे से डाउनलोड करने में कोई भी दिक्कत होती है तो कैसे डाउनलोड करना है उसका अलग से वीडियो बना है, how to get my materials, जिसका लिंक भी मेरा आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वाले वीडियो को देख लीजिए, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब डाउनलोड करने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है, फिर से kinemaster ऐप को ओपन कर देना है। kinemaster ऐप को ओपन करने के बाद आपको लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है और सबसे पहले इस वाली बैकग्राउंड इमेज को यहाँ पर ऐड करके यहाँ से फुल स्क्रीन कर देना है। इसके बाद दोस्तों इस वाली इमेज की लेंथ को भी आपने पूरी वीडियो में आगे तक बढ़ा देना है। फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है। अब यहाँ पर आपको फिर से लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है और यहाँ पर पार्टिकल्स वीडियो को ऐड करना है। तो लेयर पे जाइए, मीडिया पे जाइए और इस वाले पार्टिकल्स वीडियो को ला के इसकी साइज़ थोड़ी सी बढ़ा के जो ब्लैक कलर है उसके हिसाब से बढ़ा दीजिए। फिर इस तरह से सेट कीजिए, यहाँ पे तीन डॉट पे जाइए और सेंड टू बैक कर लीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर आपको फ़ोटोज़ को ऐड करना है तो लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है और इस वाली टेक्स्ट पीएनजी को यहाँ पे ऐड कर देना है। टेक्स्ट पीएनजी आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगा देना है। अगर चाहो तो खुद से भी इस तरीके की आप टेक्स्ट पीएनजी बना सकते हो, जो कि पिक्सल ऐप से बनेगी। तो अगर खुद से बनाने तो यहाँ पे बना के लगा दीजिए, या तो फिर अगर आपको यही चाहिए तो इसको इस तरीके से ऐड कर लीजिए। फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आना है। अब आपको फिर से लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है और जिसके लिए वीडियो बना रहे हैं उसकी एक फ़ोटो को यहाँ पे ऐड कीजिए। नीचे देखिए यहाँ पे कहीं पे क्रॉपिंग का ऑप्शन मिलेगा, अगर यहाँ पे कहीं पे नहीं है तो यहाँ पर आपको मिलता है, यहाँ पे जाइए और फिर इसको आपको मास्क को एनेबल कर देना है।
और फिर शेप्स पे जाना है, राउंड शेप सिलेक्ट कर लेना है और अच्छे से इसको राउंड में कट कर लेना है। इसके बाद फ़ोटो को अच्छे से बीच में सेट कर देना है और फिर इस वाली फ़ोटो को राइट के बटन पे क्लिक करके आपको इस तरह से ऊपर की तरफ सेट कर देना है। तो इसको हम यहाँ पे सेट करेंगे। इसके बाद ऐसी ही दो और फोटो को भी आपने यहाँ पे ऐड कर देना है, ठीक है। तो पहले एक को यहाँ पर अच्छे से सेट कर लीजिए, उसके बाद दूसरी दो फोटो को इसी तरीके से क्रॉपिंग करके आपको सेट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो फोटो को सेट किया और तीसरी फोटो को यहाँ पे लेके आया, इसको भी आपको कुछ इस तरीके से लगा देना है। तो तीनों फोटो को जैसे मैंने यहाँ पे सेट किया इस तरीके से आपने तीन अलग अलग फ़ोटो को ऐड कर देना है। ओके, तो यहाँ पे तीन फोटो को ऐड कर लीजिए क्रॉप करके और फिर तीनों फोटो की लेंथ को आपने पूरी वीडियो में आगे तक बढ़ा देना है। तो यहाँ पर हमारे तीनों फोटो के लेंथ को हम बढ़ा देंगे। इसके बाद दोस्तों आपको एक और फोटो को ऐड करनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों को ऐड करूँगा, फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आइए। आने के बाद दोस्तों इस तरफ जो है पूरा स्क्वायर आपको दिख रहा है ब्लैक कलर का, वहाँ पर एक फ़ोटो ऐड करनी है। तो यहाँ पर आप कपल फोटो ऐड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा दिखेगा। तो लेयर पे जाएंगे, मीडिया पे जाएंगे, कोई भी कपल फोटो लेके आना है और इस वाली फ़ोटो की साइज़ को आपको इस तरीके से जितना वो ब्लैक कलर है उतना रख देना है। फिर तीन डॉट पे जाना है और इसको सेंड टू बैक कर देना है। अब इस फोटो की लेंथ को भी आपने पूरी वीडियो में आगे तक लेके जाना है। तो इसको इस तरीके से बढ़ा दीजिए और ऊपर की तरफ आइए, जो पार्टिकल्स वीडियो हमने सबसे पहले ऐड किया था वहाँ पे जाना है, पार्टिकल्स वीडियो लेयर पे। फिर यहाँ से नीचे आ जाना है, एक आपको ब्लेंडिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, वहाँ पे जाना है और ब्लेंडिंग में जाके इसको आपने स्क्रीन कर देना है। फिर राइट के बटन पे क्लिक कर देना है। ओके, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से हमारी इतनी वीडियो बनेगी। अब हमें यहाँ पर कुछ और काम करना बाकी है। तो यहाँ पर हमें एनिवर्सरी वाली जो पीएनजी उसको ऐड करनी है, तो लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है और ये वाली happy anniversary वाली पीएनजी को लेके आना है और इसको आपको अच्छे से जिस तरीके से सेट करना चाहते हैं और जितनी भी आप साइज रखना चाहते हैं उतनी साइज रख के यहाँ पर अभी सेट कर देना है। लेकिन अभी देखिए यहाँ पे इसका कलर ब्लैक है तो इसको आपको वाइट कलर का करना होगा। तो पहले इसको अच्छे से सेट कर लीजिए। सेट करने के बाद इसकी लेंथ को भी पूरे वीडियो में आगे तक लेके जाइए। इसके बाद इस तरफ आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको मिलेगा कलर फिल्टर। कलर फिल्टर पे जाके बेसिक पे जाना है और बी जीरो फाइव सिलेक्ट कर लेना, तो इसका कलर वाइट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें लिरिक्स को ऐड करना है, तो फिर से स्टार्टर पॉइंट पे आइए, लेयर पे जाइए, मीडिया पे जाइए, इस वाले ब्लैक पीएनजी को ऐड कीजिए। इस, इस वाले ब्लैक पीएनजी की साइज़ थोड़ी सी बढ़ा दीजिए और यहाँ पर अच्छे से सेट कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस वाले लेयर को पूरी वीडियो में आगे तक इसकी लेंथ को बढ़ा देना है। फिर स्टार्ट वाले पॉइंट पे आना है, फिर से लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है और जो लिरिक्स वीडियो मैंने दिया है उस वाले को यहाँ पे ऐड कर देना है। अब थोड़ा सा आगे आइए, जहाँ से आपको लिरिक्स दिखाई दे उतना आगे आ जाइए। इसके बाद इस वाली वीडियो को जो हमने ब्लैक इमेज ऐड की, जो ब्लैक पीएनजी, उसके ऊपर रखना है। और अगर चाहो तो इस वाले वीडियो को आप खुद से भी बना सकते हो। तो पहले तो इसको आप ऐड कीजिए, उसके ब्लेंडिंग पे जाइए और इसको आप स्क्रीन कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अब दोस्तों अगर आप खुद से इस वाले वीडियो को बनाना चाहते हो तो उसको कैसे बनाते हैं उसका मैंने अलग से वीडियो बनाया है, जिसका लिंक मैं इस वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। चाहो तो उस वाले वीडियो को देख के जिस भी सॉन्ग पर आप बनाना चाहते हो उस वाले सॉन्ग पर आप बना लीजिए। तो जैसे आप यहाँ पे लिरिक्स वीडियो को ऐड कर लेंगे उसी के साथ आपकी ये वाली वीडियो बनके पूरी तैयार हो जाएगी। चाहो तो इसका एक बार प्रीव्यू देख लीजिए, एकदम सही से बनाया तो वीडियो को एक्सपोर्ट कर लीजिए। जैसे वीडियो को आप एक्सपोर्ट करोगे ये वाली वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज की हमारी ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा।